नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए इतिहास से जुड़े उन महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर को लेकर आए हैं जो दोस्तों किसी ना किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछा हुआ है। तो आइए दोस्तों हम लोग देर न करते हुए देखते हैं पहला प्रश्न से। दोस्तों पहला प्रश्न है आपका, भारत में खोजा गया सबसे पहला शहर कौन सा था? और ये दोस्तों SSC 2003 में पूछा हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा। तो दोस्तों भारत में जो सबसे पहले खोजा हुआ शहर था वो कौन सा था? तो आपका उत्तर होगा दोस्तों हड़प्पा। ठीक है दोस्तों, SSC 2003 में यह सवाल पूछा हुआ है, आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपका, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? ये सवाल भी दोस्तों RRB 2003 में पूछा हुआ है। तो समझ सकते हैं दोस्तों कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, तो दोस्तों मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी सिंध। कहाँ पर? ऑप्शन बी सिंध। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? और ये दोस्तों एक बार नहीं बल्कि दो दो बार पूछा हुआ है, SSC 2001 और RRB 2004 में भी पूछा गया है। ठीक है, तो दोस्तों सिंधु सभ्यता के जो घर जो है वो किससे बनाए जाते थे? तो आपका उत्तर होगा ईंट से। किससे बनाए जाते थे दोस्तों? ईंट से। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। दोस्तों अगर आप सभी को इस तरह का वीडियो चाहिए तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो दोस्तों सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान है जो कि भारत में स्थित है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी लोथल। क्या है दोस्तों? लोथल। ठीक है, ऑप्शन सी जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, पुराणों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कई बार पूछा गया है। पुराणों की संख्या कितनी है? तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए 18। कितना है दोस्तों? 18। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में सिक्कों का प्रचलन कब हुआ? दोस्तों हमारे भारत देश में जो सिक्कों का प्रचलन पहली बार कब हुआ था? तो 600 ईसा पूर्व में। कब हुआ था दोस्तों? 600 ईसा पूर्व में। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, देखिए कितना बार पूछा गया है। RRB 2003-4, फिर जेपीएससी में 2013 में पूछा गया है, फिर बीपीएससी आपका 2015 भी पूछा गया है। ठीक है, तो गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो आपका उत्तर होगा सारनाथ में। कहाँ दोस्तों? सारनाथ में। ठीक है, ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बीपीएससी दोस्तों 2005 2015 में भी पूछा है और एमपीपीसीएस ने 2015 में भी पूछा गया है। ठीक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा इंडिका। मेगास्थनीज का पुस्तक का नाम क्या है दोस्तों? इंडिका। ठीक है, ऑप्शन डी जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, बंगाल का विभाजन किस वर्ष हुआ था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 1905 में। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो 1905 ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपका, भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना? तो दोस्तों भारत जो है वो संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना? तो आपका उत्तर होगा 1945 में। कब? 1945 में, ठीक है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। दोस्तों सारे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप याद जरूर कर लीजिएगा और नोट भी करते चलिएगा। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर होगा आपका 6 अगस्त, ठीक है। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों अगर इन सभी प्रश्नों में से अगर आप पहले से किसी का उत्तर जानते हैं तो दोस्तों आप कमेंट करके जरूर भेजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, जर्मनी के ईसाई मिशनरी किस वर्ष रांची पहुंचे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, जर्मनी के ईसाई मिशनरी किस वर्ष रांची पहुंचे? तो 1845 में। कब पहुंचे दोस्तों? 1845 में, ठीक है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका 13वां प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारतीय आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कब कौन थे? यानी कि दोस्तों जब हमारा भारत देश आज़ाद हुआ था तो उस समय जो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? तो उत्तर क्या होगा दोस्तों? क्लीमेंट एटली, ठीक है, क्लीमेंट एटली। ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी मानी जाती है? दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी मानी जाती है? तो ऑप्शन ए मेसोपोटामिया सभ्यता, ठीक है, मेसोपोटामिया सभ्यता दुनिया की दोस्तों सबसे पुरानी सभ्यता मानी जाती है। ऑप्शन ए जो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे नील का उपहार कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किसे नील का उपहार कहा जाता है? तो आपका उत्तर होगा मिस्र को, ठीक है, मिस्र को दोस्तों नील का उपहार कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, आधुनिक चिकित्सा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? आधुनिक चिकित्सा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो आपका उत्तर होगा दोस्तों हिप्पोक्रेटस। किसे? हिप्पोक्रेटस को, ठीक है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, वास्को डी गामा किस वर्ष भारत में पहुंचा? और ये दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वीवीआई प्रश्न है, ठीक है, कई बार पूछा गया है और बार बार पूछा जाता है दोस्तों कि वास्को डी गामा जो है किस वर्ष भारत में पहुंचा? तो आपका उत्तर होगा 1498 में। कब? 1498 में, ठीक है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, विश्व युद्ध दूसरा कब हुआ था? यानी कि दोस्तों दूसरा जो विश्व युद्ध हुआ था वो कब हुआ था ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपका उत्तर होगा 1939 को। कब? 1939 को, ठीक है। विश्व का जो दूसरा विश्व युद्ध हुआ था कब हुआ था? 1939 को। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्त और लोहे के आदमी के रूप में किसे जाना जाता है? रक्त और लोहे के नाम से दोस्तों किस आदमी को जाना जाता है? तो आपका उत्तर होगा बिस्मार्क। किसको? बिस्मार्क, ठीक है। ऑप्शन बी जो है बिस्मार्क को दोस्तों रक्त और लोहा के नाम से भी जाना जाता था।
नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा कि मनुष्य एक राजनीतिक पशु है? किसने कहा था दोस्तों कि मनुष्य एक राजनीतिक पशु है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए अरस्तु। किसने कहा था? ऑप्शन ए अरस्तु ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रथम रोमन सम्राट का नाम क्या है? प्रथम जो रोमन सम्राट था वो कौन थे दोस्तों, क्या नाम था उसका? तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी ऑगस्टस। ठीक है, कौन थे? ऑगस्टस। तो ऑप्शन बी जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इतिहास के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो इतिहास का पिता दोस्तों किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा, हेरोडोटस को दोस्तों इतिहास का जो है पिता कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा का नाम क्या है? एडोल्फ हिटलर की जो आत्मकथा दोस्तों उसका क्या नाम है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मीन कॉम्प। क्या नाम है? मीन कॉम्प। ठीक है, ऑप्शन बी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस वर्ष अमेरिका को स्वतंत्रता मिली? दोस्तों अमेरिका देश को किस वर्ष स्वतंत्रता मिली थी? तो आपका उत्तर होगा 1776। कब दोस्तों? 1776, ऑप्शन बी। दोस्तों भारत देश को कब स्वतंत्रता मिली, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं कि दोस्तों आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ठीक है, तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे फिर एक अगली वीडियो में।